हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आप सबका पढ़ाई भी सही से चल रहा होगा। हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं सेट प्रैक्टिस। हाँ दोस्तों, हम लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में सेट प्रैक्टिस। तो किसका सेट प्रैक्टिस पढ़ेंगे? तो याद रखिएगा BSSC का टारगेट हम लोग बनाए हैं, जिसमें CGL का भी पोस्ट उसमें शामिल रहता है। तो याद रखिएगा हम लोग सेट प्रैक्टिस में देखने वाले हैं GK और क्या चीज को देखने वाले हैं, जीएस का, जो आपके एग्जाम में 50 नंबर का आते रहता है। तो याद रखिएगा वही टारगेट लेकर चले हैं कि इस कम से कम बैच में आपका ये कंप्लीट हो जाए कि 50 नंबर जो आता है GK जीएस, तो या आपका डर खत्म हो जाए। इसके वजह से ये सेट प्रैक्टिस आपका स्टार्ट हो रहा है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे फर्स्ट नंबर मेरा यही सेट प्रैक्टिस है, तो सबसे फर्स्ट नंबर सेट प्रैक्टिस का स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, अगर अच्छा वीडियो लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देख क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारत में त्रिस्तरीय पंचायत राज्य प्रणाली का प्रस्ताव किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए है बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन बी है अशोक मेहता समिति, ऑप्शन सी है रॉयल कमीशन, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। आपका राइट आंसर होगा option number A Balwant Rai Mehta समिति। ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आपके पास उपस्थित होता है। देखिए क्वेश्चन दो क्या कह रहा है। देखिए दो है, संवैधानिक प्रणाली के असफल हो जाने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन संविधान की किस धारा के अंतर्गत लागू किया जाता है? ऑप्शन ए है, याद रखिएगा तीन सौ बावन अनुच्छेद, ऑप्शन बी है तीन सौ छप्पन अनुच्छेद, ऑप्शन सी है तीन सौ साठ अनुच्छेद। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तीन सौ छप्पन के अंतर्गत इसको लागू किया जाता है। चलिए आपके पास क्वेश्चन नंबर तीन उपस्थित होता है। क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। तीन क्या कह रहा है, याद रखिएगा, एक व्यक्ति जो अपनी विशेषता से दूर लोगों के कंप्यूटर को एक्सेस करते हुए अवैध रूप से जानकारी प्राप्त करता है या नुकसान पहुंचाता है तो उसको क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन ए है प्रोग्राम, ऑप्शन बी है एनालिस्ट, ऑप्शन सी है स्पीयर, ऑप्शन डी है आपके पास हैकर। तो याद रखिएगा जो ऑप्शन डी होगा राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन आपका क्या कहता है, तो देखिए तीन नंबर क्वेश्चन को आप अच्छे तरह से आप लोग पढ़ लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है कि प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद, प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद किसने लिखा था? ऑप्शन ए है बाणभट्ट, ऑप्शन बी है जयदेव, ऑप्शन सी है मीराबाई, ऑप्शन डी है याद रखिएगा कालिदास। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, जो जयदेव ने लिखे थे इस पुस्तक को। किसको? तो याद रखिएगा गीत गोविंद पुस्तक का नाम है। कौन लिखे थे भाई? तो गीत गोविंद पुस्तक का नाम है जयदेव ने लिखे थे। चलिए आपके पास पांच नंबर क्वेश्चन देखिए उपस्थित होता है। पांच नंबर है कि भारतीय कृषि क्षेत्र में अधिक उपज वाली किस्मों का कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? आपका राइट आंसर होगा देखिए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, बी नंबर है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, सी नंबर है उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। तो आपका राइट आंसर होगा याद रखिएगा सी होगा उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है याद रखिएगा सिक्स। सिक्स क्या कह रहा है, तो देखिए गरीबों के भोजन और पोषण संबंधित स्थिति में सुधार करने का कौन सा कार्यक्रम है? ध्यान रखिएगा क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण सेलेक्ट किए हैं, इसको क्वेश्चन को एक बार या दो बार आप लोग देख लीजिए। सेट होता है तो सेट प्रैक्टिस को अच्छे तरह से आप लोग पढ़ सकते हैं। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, इसमें आप आंसर भी दे सकते हैं। तो देखिए ये क्या कह रहा है कि गरीबों के भोजन और पोषण संबंधित स्थिति में सुधार करने का कौन सा कार्यक्रम है? ऑप्शन ए है mid day meal scheme, option B है सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ऑप्शन सी है एकीकृत बाल विकास योजना, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। आपका राइट आंसर होगा याद रखिएगा बी, सार्वजनिक वितरण प्रणाली होगा आपका राइट आंसर। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास सात उपस्थित होता है।
सात क्या कह रहा है, तो देखिए निम्न में से कौन सी भाषा सरकार, ध्यान से सुनिए, निम्न में से कौन सी भाषा सरकार के द्वारा शास्त्रीय भाषा घोषित की गई है? ऑप्शन ए है कन्नड़, ऑप्शन बी है गुजराती, ऑप्शन सी है कोंकणी, ऑप्शन डी है तुलु। आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा, ए होगा कन्नड़। कौन सा होगा? तो कन्नड़। फिर से सुन लीजिए, ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। देखिए ये क्या बोला है, शास्त्रीय भाषा। निम्न में से कौन सी भाषा सरकार के द्वारा शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था? तो याद रखिएगा जो कन्नड़ भाषा था। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास आठ उपस्थित होता है। चलिए देखिए, दम्पा बाघ, दम्पा बाघ आरक्षित क्षेत्र कहाँ स्थित है? अगला ऑप्शन है नागालैंड, ऑप्शन बी है मिजोरम, ऑप्शन सी है कर्नाटक, ऑप्शन डी है केरल। आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा, बी होगा, जो मिजोरम होगा। क्या होगा? तो मिजोरम। फिर से सुन लीजिए, दम्पा क्या है? दम्पा बाघ आरक्षित, आरक्षित है। दम्पा बाघ आरक्षित क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा आपका राइट आंसर होगा बी, जो मिजोरम में स्थित है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपके पास नौ उपस्थित होता है। नौ में देखिए क्या कह रहा है। नौ, निम्न में से, निम्न में से भारतीय संविधान के किस अनुसूची में भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम दिए गए हैं? फिर से सुन लीजिए क्वेश्चन को। निम्न में से भारतीय संविधान के किस अनुसूची में भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम दिए गए हैं? ऑप्शन ए है चौथी अनुसूची, ऑप्शन बी है तीसरी अनुसूची, ऑप्शन सी है दूसरी अनुसूची, ऑप्शन डी है पहली अनुसूची। तो याद रखिएगा वो जो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का जो दिया गया है, नामकरण किया गया है, तो अनुसूची पहला में किया गया है। आपका राइट आंसर होगा डी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है दस। कौन सा? तो दस। भारत के प्रतीक के नीचे अंकित भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते। ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन बहुत मेन मेन आपका क्वेश्चन ये है। अगर एक भी क्वेश्चन टच कर जाए बहुत ये मायने रखता है। तो इसके वजह से हम बताते हैं, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दस क्या बोला कि भारत के प्रतीक के नीचे अंकित भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य जो सत्यमेव जयते यहां से लिया गया है। कहां से लिया गया है? तो याद रखिएगा कथा उपनिषद से, छंदोग्य उपनिषद से, याद रखिएगा ऐतरेय उपनिषद से, कि डी नंबर होगा मुंडक उपनिषद से। आपका राइट आंसर होगा मुंडक उपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। क्वेश्चन नंबर आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास ग्यारह उपस्थित होता है। देखिए ग्यारह क्वेश्चन नंबर है, प्रथम प्रथम यूरोपीय देश का नाम बताए जिसने भारत के साथ व्यवसाय करने के लिए ज्वाइंट स्टॉक कंपनी की शुरुआत की है। आपका ऑप्शन है पुर्तगीज, ऑप्शन बी है डच, ऑप्शन सी है फ्रेंच, ऑप्शन डी है याद रखिएगा डेनिश। तो आपका राइट आंसर होगा ए, पुर्तगीज ने शुरू किया था। चलिए भाई अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह आपके पास उपस्थित होता है। क्वेश्चन नंबर बारह, देखिए बारह क्या बोला है कि चरक, क्या बोला? चरक किसे प्रसिद्ध दरबारी चिकित्सक थे? तो ऑप्शन ए है हर्ष, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है कनिष्क। तो आपका राइट आंसर होगा कौन होगा? तो ध्यान से सुनिएगा, ये चरक है, किस चरक किसके प्रसिद्ध दरबारी चिकित्सक थे? तो आपका राइट आंसर होगा तो कनिष्क। किसका? तो कनिष्क। समझ में गए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है तेरह। तेरह क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? कौन सही नहीं है? तो देखिए आपके पास उपस्थित है गेहूं का उत्पादन पंजाब में होता है, ये तो आपका राइट है। बी नंबर है चाय का उत्पादन असम में होता है, चाय का उत्पादन भी असम में, ये भी सही है। ये सी है कि कॉफी का उत्पादन कर्नाटक में होता है, ये भी आपका राइट आंसर है। जबकि डी है केसर का उत्पादन हिमाचल प्रदेश में होता है, यही आपका गलत है। तो याद रखिएगा ये आपका डी राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? देखिए क्वेश्चन बड़ा खतरनाक है। रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? ये ऑप्शन ए है अबुल फजल, ऑप्शन बी है बदायूनी, देखिए ऑप्शन बी है बदायूनी, ऑप्शन सी है अब्दुल लतीफ़, ऑप्शन डी है ईसर दास। आपका राइट आंसर होगा बी नंबर राइट आंसर है, क्योंकि रामायण का अनुवाद फारसी में कौन किया था भाई? तो याद रखिएगा बदायूनी इन्हीं किए थे। समझ गए। चलिए आप अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास पंद्रह उपस्थित होता है। निम्न में से कौन सा भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह पतन जिसको कहते हैं है किसके? तो पूर्वी तट पर कौन सा बंदरगाह है भाई? तो ऑप्शन ए है कुंडला, ऑप्शन बी है विशाखापट्टनम, ऑप्शन सी है कतीरकल, करिकल, क्या है Karaikal, C number, D number है पांडिचेरी जिसको पुडुचेरी कहते हैं, याद रखिएगा पुडुचेरी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये क्या बोला है कि भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह का नाम बताइए। तो आपका राइट आंसर होगा बी होगा, जो विशाखापट्टनम ये पूरब की ओर तट पर स्थित है, याद रखिएगा बंदरगाह। क्वेश्चन नंबर सोलह, बिहार राज्य में कहाँ विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभयारण्य स्थित है? ऑप्शन ए है बांका, ऑप्शन बी है भागलपुर, ऑप्शन सी है राजगीर, ऑप्शन डी है कटिहार है। क्या है ऑप्शन? तो देख लीजिए कटिहार है। ठीक है, तो याद रखिएगा बिहार राज्य में कहाँ विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभयारण्य स्थित है। आपका राइट आंसर होगा ये भागलपुर में स्थित है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन है सत्रह, कौन सा क्वेश्चन? तो सत्रह को देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र के कितने प्रमुख अंग हैं? संयुक्त राष्ट्र के कितने प्रमुख अंग हैं? तो ऑप्शन ए है छह गो, ऑप्शन बी है आठ गो, ऑप्शन सी है दस गो, ऑप्शन डी है बारह गो। तो याद रखिएगा आपका राइट आंसर होगा छह गो है। संयुक्त राष्ट्र के कितने अंग हैं? तो याद रखिएगा छह अंग है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित है अठारह, भारतीय सेना के सर्वोच्च कमांडर कौन होते हैं? भारतीय सेना के सर्वोच्च कमांडर कौन होते हैं? ऑप्शन ए है सेना प्रमुख, ऑप्शन बी है भारत के प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी है भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन डी है रक्षा मंत्री। तो याद रखिएगा आपका राइट आंसर होगा भारत के राष्ट्रपति क्या होते हैं? तो भारत भारतीय सेना के सर्वोच्च कमांडर होते हैं। चलिए ऑप्शन आपका राइट आंसर सी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर हम लोग बढ़ते हैं। उन्नीस को देखिए, उन्नीस क्या कह रहा है।
उन्नीस है all India all India Muslim League की स्थापना किसने की थी? ऑल इंडिया मुस्लिम की ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए है मौलाना मौलाना अहमद अली, ऑप्शन बी है मोहम्मद अली जिन्ना, ऑप्शन सी है अन्ना खान, याद रखिएगा डी है आपका हकीम अजमल खान। तो आपका राइट आंसर होगा सी होगा आगा खां। कौन होगा? तो ऑप्शन सी होगा आगा खां। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है बीस। कौन सा? तो बीस क्वेश्चन नंबर है। देखिए बिहार रिसर्च सोसाइटी क्या है? तो बिहार रिसर्च सोसाइटी की स्थापना कब हुई? याद रखिएगा ऑप्शन ए है 1930 ईस्वी में, ऑप्शन बी है 1915 ईस्वी में, ऑप्शन सी है 1919 ईस्वी में, ऑप्शन डी है 1932 ईस्वी में। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 1915 ईस्वी में बिहार रिसर्च सोसाइटी की स्थापना की गई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नंबर 21, अलग अलग किस्म की फसल को उसी जमीन में बारी बारी से उगाना रूप से कहलाता है तकनीकी। जो उसी जमीन में बारी बारी से आप लोग रोकते हैं तो क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए है फसल प्रत्यावर्तन, ऑप्शन बी है फसल चक्र, ऑप्शन सी है फसल परिक्रमा, ऑप्शन सी है तो फसल बदलना। तो आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा बी राइट आंसर होगा, फसल चक्र होगा, याद रखिएगा। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है 22। कौन सा क्वेश्चन? तो 22 नंबर क्वेश्चन आपके पास उपस्थित हो गया। स्वर्ण चतुर्भुज सुपर राजमार्गों का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए है जिला परिषद, ऑप्शन बी है पीडब्ल्यूडी, ऑप्शन सी है सीपीडब्ल्यूडी, ऑप्शन डी है एनएचएआई। आपका राइट आंसर होगा D number NHAI के द्वारा क्या होता है ना कि स्वर्ण चतुर्भुज सुपर राजमार्गों का रख रखाव द्वारा किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके पास तेईस। कौन सा क्वेश्चन? तो तेईस, याद रखिएगा अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? क्या बोला? तो अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है बाबा रामचंद्र, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर होगा बाबा रामचंद्र। याद रखिएगा अवध में, याद रखिएगा क्या बोले थे कि अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो बाबा रामचंद्र, ऑप्शन सी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित है चौबीस। कौन सा क्वेश्चन है? तो चौबीस। सरकार ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की अध्यक्षता में कुछ समय पहले जो समिति गठित की थी वह किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है कर कानूनों का संहिताकरण, ऑप्शन बी है बैंक कर लगाने के बैंक कर लगाने के मुद्दे के साथ अन्य सभी कर कानूनों की संरचना, ऑप्शन सी है, याद रखिएगा क्या सी है, तो भारत में विदेशी निवेशकों के कर प्रणाली संबंधित सरकारों, ऑप्शन डी है काले धन के निर्माण, उसका उसका विदेशों में हस्तांतरण तथा उस धन को भारत की कानूनी वित्तीय प्रणाली के अंतर्गत वापसी के मुद्दों। तो क्या क्वेश्चन कह रहा था, क्वेश्चन को अच्छे तरह से समझ लिए। सरकार ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की अध्यक्षता में कुछ समय पहले जो समिति गठित की थी वह किसने वह किससे संबंधित है? तो आपका राइट आंसर डी होगा, याद रखिएगा। काले धन के निर्माण, उसका विदेशों विदेशों में हस्तांतरण तथा उस धन को भारत की कानूनी वित्तीय प्रणाली के अंतर्गत वापसी के मुद्दों को किया जाता है। तो आपका राइट आंसर डी होगा। 25 नंबर क्वेश्चन को देखिए, मंत्री परिषद का एक नियंत्रण राज्य विधानमंडल करता है। कोई भी मंत्री किसी एक हाउस में सीट पाए बिना ऑफिस में से अधिक नहीं रह सकता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए है छः सप्ताह, ऑप्शन बी है छः दिन, ऑप्शन सी है चौदह दिन, ऑप्शन डी है छः महीना। आपका राइट आंसर होगा छः महीना तक वो नहीं रह सकता है, याद रखिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छब्बीस होगा क्वेश्चन, देखिए आपके पास उपस्थित है।
फिलीपींस की मुद्रा कौन सी है? फिलीपींस जो देश है इसकी कौन सी मुद्रा है? तो क्या है ऑप्शन ए, ऑप्शन बी है पेसो, ऑप्शन सी है रुपया, ऑप्शन डी है इन। आपका राइट आंसर होगा पेसो जो फिलीपींस की मुद्रा है। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम वायसराय था? ऑप्शन ए होगा लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी होगा Lord Warren Hastings, option C होगा लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन डी होगा लॉर्ड वेस्टिंग्स। तो प्रथम जो वायसराय था तो ऑप्शन आपका राइट आंसर ये होगा लॉर्ड कैनिंग थे। कौन थे भाई? तो लॉर्ड कैनिंग थे। क्वेश्चन नंबर 28, बिहार सरकार द्वारा लड़कियों के शिक्षा के सुधार के लिए योजना शुरू की गई है। ऑप्शन ए है मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना, ऑप्शन बी है मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, ऑप्शन सी है मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। आपका राइट आंसर होगा ये सभी होगा, क्योंकि मुख्यमंत्री ने सबको लागू किए थे किसको? तो लड़कियों को प्रोत्साहित करने के लिए, शिक्षा में बढ़ावा देने के लिए सभी होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 29, चितरंजन पश्चिम बंगाल किस लिए विख्यात है? ऑप्शन ए है लोकोमोटिव इंडस्ट्री, ऑप्शन बी है जहाज निर्माण, ऑप्शन सी है oil oil field, option D है स्टील प्लांट। आपका राइट आंसर होगा याद रखिएगा A locomotive industry, option A होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 30, मणिपुर की राजधानी निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन ए है कोहिमा, ऑप्शन बी है इम्फाल, ऑप्शन सी है गुवाहाटी, ऑप्शन डी है शिलोंग। तो ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा बी जो इम्फाल है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, देखिए क्वेश्चन नंबर 31, ये स्पुतनिक सेकंड कौन है? तो स्पुतनिक सेकंड में किस जानवर को अंतरिक्ष में छोड़ा गया था? ऑप्शन ए है बिल्ली, ऑप्शन बी है भेड़, ऑप्शन सी है चूहा, ऑप्शन डी है कुत्ता। आपका राइट आंसर होगा डी, कुत्ता को छोड़ा गया था अंतरिक्ष में। अगला क्वेश्चन है 32, कौन सा क्वेश्चन? तो बत्तीस क्वेश्चन है। तो देखिए बत्तीस में विश्व शांति स्तूप स्थित है, विश्व शांति स्तूप स्थित है। ऑप्शन ए है बोधगया, ऑप्शन बी है राजगीर में, ऑप्शन सी है पटना में, ऑप्शन डी है वैशाली में। आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा बी होगा राइट आंसर, राजगीर में है विश्व शांति स्तूप। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है तैतीस। क्वेश्चन नंबर तैतीस आपके पास उपस्थित है। नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर, बी है महात्मा गांधी, सी है दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन डी है जमशेद जी टाटा, जमशेद जी टाटा। याद रखिएगा आपका राइट आंसर होगा ए रविंद्रनाथ टैगोर, जो याद रखिएगा प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जी को। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित है चौंतीस। कौन क्वेश्चन? तो चौंतीस नंबर उपस्थित है। देखिए चौंतीस क्या कह रहा है, तो देखिए भूखंड के दृष्टिकोण से विश्व में भारत किस नंबर पर आते हैं? भूखंड में, भूखंड के दृष्टिकोण से विश्व में भारत कौन नंबर पर आते हैं? ऑप्शन ए है दूसरा, ऑप्शन बी है चौथा, ऑप्शन सी है सातवें, ऑप्शन डी है आठवां। तो ऑप्शन राइट आंसर होगा सी नंबर, जो सातवें स्थान पर उपस्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास पैंतीस है। निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज्य संस्था बिल्कुल है ही नहीं? याद रखिएगा ऑप्शन ए है असम, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है त्रिपुरा, ऑप्शन डी है नागालैंड। तो ऑप्शन डी होगा राइट आंसर नागालैंड। देख लीजिए निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज संस्था बिल्कुल ही नहीं है? तो ये नागालैंड में ये पंचायती राज नहीं है, याद रखिएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन छत्तीस आपके पास उपस्थित है। देखिए छत्तीस, बिहार कितने सांतर तक स्थित है? बिहार कितने सांतर तक स्थित है? ऑप्शन ए है तिरासी डिग्री उन्नीस सौ पचास से अट्ठासी डिग्री उन्नीस सत्रह सौ तक पूर्वी देशांतर। अगला है तिरासी डिग्री से अठासी डिग्री पूर्वोत्तरी देशांतर। ऑप्शन सी है तिरासी डिग्री बीस डिग्री से तिरास बीस मिनट है, याद रखिएगा तिरासी डिग्री से बीस मिनट से अठासी डिग्री बीस मिनट पूर्वी देशांतर। ऑप्शन डी है, याद रखिएगा चौरासी डिग्री से नवासी डिग्री पूर्वी देशांतर। आपका राइट आंसर होगा जो बिहार कितने सांतर तक स्थित है, तो ऑप्शन राइट आंसर होगा बी होगा तिरासी डिग्री 1950 से अट्ठासी डिग्री 1940 पूर्वी देशांतर में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर, ओणम महोत्सव के अवसर पर केरल में निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व प्रसिद्ध प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है? ऑप्शन ए है बैलों की दौड़ प्रतियोगिता, ऑप्शन बी है सर्प नौका दौड़, ऑप्शन सी है मुर्गा की लड़ाई, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। आपका राइट आंसर होगा बी होगा सर्प नौका दौड़ होता है, जो कहाँ पर होता है, तो जिसको ओणम महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है, कहाँ पर होता है, तो याद रखिएगा केरल में होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। भारत में भाप से चलने वाली इंजनों का निर्माण कब से बंद कर दिया गया? भारत में भाप से चलने वाली इंजनों का निर्माण कब से बंद कर दिया गया? ऑप्शन ए है 1970 से, 1972 से, 1975 से, 1980 से। आपका राइट आंसर होगा बी होगा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी से भाप इंजनों को भारत में बंद कर दिया गया है। ये ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर हम लोग बढ़ते हैं। उनचालीस क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। भारत के किस भाग में मोहिनी अट्टम नृत्य का विकास हुआ? याद रखिएगा भारत के किस भाग में मोहिनी अट्टम नृत्य का विकास हुआ? ऑप्शन नंबर ए है ओडिशा, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है मणिपुर, ऑप्शन डी है केरल। आपका राइट आंसर होगा डी होगा, जो केरल में है होता है मोहिनी अट्टम नृत्य। कहाँ के है भाई? तो केरल का है। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 क्या कह रहा है, तो देखिए 40 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है।
बिहार से अलग कर उड़ीसा, कौन है भाई? तो बिहार से अलग कर उड़ीसा को नया प्रांत बनाया गया है। कब? तो याद रखिएगा 1912 ईस्वी में, 1920 ईस्वी में, 1936 ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा सी होगा। जो राइट आंसर होगा 1936 ईस्वी में बिहार से अलग उड़ीसा को प्रांत का दर्जा दिया गया था, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 41 की ओर बढ़ते हैं। 41 क्या कह रहा है? तो देखिए 41 आपके पास है, डॉट डॉट ने राज्यों का एकीकरण किया। कौन एकीकरण हुआ था भाई, कौन किए थे? तो सरदार पटेल, ऑप्शन बी है शेख अब्दुल्ला, ऑप्शन सी है मौलाना आजाद, ऑप्शन डी है मोतीलाल नेहरू। आपका राइट आंसर होगा ए नंबर, सरदार पटेल ने क्या किए थे? राज्यों का एकीकरण किया गया था उन्हीं के द्वारा, याद रखिएगा, ऑप्शन ए होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित है बयालीस। दिल्ली में स्थित विश्व प्रसिद्ध लाल किले का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? कई बार क्वेश्चन ये एसएससी में घूमते रहता है, याद रखिएगा। दिल्ली में स्थित विश्व प्रसिद्ध लाल किले का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? आपका राइट आंसर होगा, तो याद रखिएगा, इसमें से पहले आप चेक कर लीजिए, अकबर ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है औरंग औरंगजेब, ऑप्शन सी है जहांगीर, ऑप्शन डी है शाहजहां ने। जो लाल किला के निर्माण करवाए थे कौन थे भाई? तो याद रखिएगा राइट आंसर होगा डी, शाहजहां ने करवाए थे। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित होता है तैतालीस। कौन सा क्वेश्चन? तो तैतालीस आपके पास सामने है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, तैतालीस, महावीर किस राज्य, महावीर किस राज परिवार में पैदा हुए थे? क्या क्वेश्चन कह रहा है कि महावीर किस राज परिवार में पैदा हुए थे? ऑप्शन नंबर ए है शाक्य, ऑप्शन बी है क्षत्रिय, ऑप्शन सी है लिच्छवी, ऑप्शन डी है सातवाहन। तो महावीर जी कौन में जन्म लिए थे भाई, कौन सा परिवार में? तो ऑप्शन बी होगा, जो क्षत्रिय से वो परिवार से बिलोंग करते थे। कौन? तो महावीर जी। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास उपस्थित है चौवालीस।
निम्नलिखित मुगल शासकों में से एक कवि भी था। कौन था भाई? तो याद रखिएगा मुगल शासकों में से एक कवि भी था। कौन? तो अकबर, ऑप्शन बी है बाबर, ऑप्शन सी है जहांगीर, ऑप्शन डी है शाहजहां। आपका राइट आंसर होगा बी, जो कवि भी था और मुगल शासक भी था। याद रखिएगा राइट आंसर बी होगा, जो बाहर <clears throat> बाबर वो था। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके पास 45 उपस्थित है। 45 है, दिल्ली के मेहरौली में स्थित लौह स्तंभ निम्नलिखित में से किस शासक से संबंधित है? फिर से सुनिएगा, दिल्ली के मेहरौली में स्थित लौह स्तंभ निम्नलिखित में से किस शासक से संबंधित है? ऑप्शन ए है अशोक, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन सी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त द्वितीय। आपका राइट आंसर होगा सी होगा। कौन है? तो चंद्रगुप्त नहीं, याद रखिएगा ऑप्शन सी है समुद्रगुप्त, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 आपके पास उपस्थित है। <clears throat> दिल्ली के मेहरौली में स्थित लौह स्तंभ निम्नलिखित में से किस शासक से संबंधित है? तो याद रखिएगा वही वाला रिपीटेड नहीं हो गया है क्वेश्चन जो समुद्रगुप्त ने किए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सैतालीस जो है, सैतालीस आपके पास है, किस बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण महानदी पर हुआ है? ऑप्शन ए है टिहरी, ऑप्शन बी है हीराकुंड, ऑप्शन सी है राणा प्रताप सागर, ऑप्शन डी है तुंगभद्रा। क्या है? तो तुंगभद्रा, तुंगभद्रा गलत से लिखा गया है, इसका नाम है तुंगभद्रा। याद रखिएगा आपका राइट आंसर कौन सा होगा? तो सैंतालीस का आपका राइट आंसर होगा जो हीराकुंड बांध है ना, उसी पर है। का है? तो देखिए कह रहा है क्वेश्चन, किस बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण महानदी पर हुआ है? तो ऑप्शन ए बी होगा जो हीराकुंड बांध है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से कौन एक तार वाला वाद्य यंत्र नहीं है? कौन है नहीं है? तो वायलिन, ऑप्शन ए है, बी है बांसुरी, ऑप्शन सी है बीड़ा, ऑप्शन डी है गिटार। याद रखिएगा बांसुरी जो होता है वो तार वाली नहीं होता है, याद रखिएगा आपका राइट आंसर होगा बी। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला उनचास को देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर उनचास है, किस दिन पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है? ठीक है, किस दिन पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर स्थित होती है? तो ऑप्शन नंबर ए है इक्कीस जून, ऑप्शन बी है तीन जनवरी, ऑप्शन सी है याद रखिएगा चार जुलाई, ऑप्शन डी है तेईस सितंबर। आपका राइट आंसर होगा चार जुलाई को पृथ्वी क्या होती है, सूर्य से अधिक दूरी पर स्थित होती है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर लास्ट है जो पचास होगा। देखिए पचास है, संयुक्त राष्ट्र संघ के संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य देश है? याद रखिएगा पचास क्या कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य देश हैं? ऑप्शन ए है एक सौ इक्यानवे, ऑप्शन बी है एक सौ दो, ऑप्शन सी है एक सौ तिरानवे, ऑप्शन डी है एक सौ पाँच। आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ये होगा एक सौ तिरानवे, याद रखिएगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। याद रखिएगा नेक्स्ट वीडियो को आप लोग इंतजार कीजिए क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए सेलेक्ट करते हैं।